गरीबी में मुँह हुआ कारा और मोरे बेटा हुआ पुलिस वाला।
मुझे आज भी वो दिन याद है जब मेरी माँ के जो भावनाएँ थी, उनके शब्द थे, ऐ गरीबी देख तेरा गुरूर टूट गया, तेरा मुँह काला हो गया, तू मेरी दहलीज पर बैठी रही और मेरा बेटा पुलिस वाला हो गया। आज भी मुझे याद है तीन अगस्त 2015 को मैंने कसम खाई कि जब तक पीएससी नहीं निकलेगी, मुझे लाल बत्ती वाली नौकरी नहीं मिलेगी, मैं दाढ़ी नहीं बनाऊँगा। मेरे परिवार में लगभग डेढ़ सौ का परिवार है, उसमें मेरे एक चाचा जी हैं, वो पोस्टमैन बन गए। तो जब हम लोग काम करने जाते थे, जंगल जाएँ या कहीं और, तो हम देखते थे कि यार हम लोग इतनी मेहनत करते हैं और सुबह से जाग कर और हमें कुछ नहीं मिलता, दो सौ रुपये, चार सौ रुपये मिलते हैं। और हमारे चाचा जी ग्यारहवीं पास है और बढ़िया अच्छा खासा वेतन मिलती है और बढ़िया सम्मान से रहते हैं। तो हमारी माता जी मोटिवेट करती थी कि देखो पढ़ाई का अर्थ क्या है, पढ़ोगे तो कुछ कम मेहनत में ज़्यादा काम कर सकते हो। और मैं लोगों को बताता भी हूँ कि इन हाथों से गैंती, फावड़ा और सब्बल, हथौड़ा चलाने से बहुत आसान काम है एक छोटा सा पेन लेकर चलाना। और ज़मीन पर खुदाई करने से अच्छा है किताब पे कुछ कॉपी पे लिखना। तो मैं लोगों को बताता हूँ कि आप जो खासकर कहते हैं ना, जो अनपढ़ हैं, वो अगर अपने बच्चों को पढ़ाओगे तो परिवर्तन आएगा और परिवर्तन ऐसा भी आएगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो मैं एक से लेकर आठवीं तक हम लोग सरकारी स्कूल में ही पढ़े और हिंदी मीडियम थे तो हिंदी हमेशा हिंदी अच्छी भी लगती थी, बचपन से हिंदी मीडियम में ही पढ़े हैं। आठवीं तक गांव में पढ़े, आठवीं में जब टॉप किया तो थोड़ा सम्मान मिला, तो लगा कि ये सम्मान पाकर लगा कि पढ़ाई बहुत अच्छी चीज़ है, हमें पढ़ना चाहिए, हमें भी कुछ अलग करना चाहिए। तो वो पढ़ाई से जो हमें हौसला अफजाई मिली। फिर नौवीं में प्रवेश चाहिए था तो आठ गांव के आसपास कोई स्कूल भी नहीं था, अजयगढ़ तहसील लगती है, तो ऐसा लगा कि पास में है, उतनी अच्छी पढ़ाई नहीं होती। तो हमारे एक गुरुजी थे, बचपन के गुरुओं को नहीं भूलना चाहिए, सुरेंद्र माट साहब बोलते थे हम लोग उनको। उन्होंने हमें सलाह दी कि संतोष एक्सीलेंस स्कूल होता है, अच्छा अच्छी पढ़ाई होती है। तो हमने, याद है मुझे हमेशा, मैं वहाँ पर फॉर्म भरने गए हम लोग, लास्ट डेट थी। और हम लोगों को आजकल जब बस में ऊपर कोई बैठ के जाता है तो हम लोग रोकते हैं, उनको समझाते हैं और कई बार हमारी पुलिस डांट फटकार भी देती है क्योंकि वो रिस्की रहता है। लेकिन मुझे जब वो दिन याद आता है कि हम खुद पहाड़ी है पन्ना की, आप कभी यूट्यूब गूगल कहीं भी देखेंगे, बड़ी सुंदर पहाड़ी है और बिल्कुल हिमाचल प्रदेश के जैसे है, इसमें यू टर्न लगभग दस से पंद्रह मोड़ हैं। तो उस पहाड़ी में भी हम लोग बस के ऊपर बैठकर फॉर्म भरने गए थे। और जब कहीं आप बाहर जाओ और अपने क्षेत्र का कोई व्यक्ति मिले तो बड़ा अच्छा लगता है। तो ऐसा कहीं भी हो, आप दिल्ली आओ, अगर मान लो गांव छोड़ कर तो यहाँ पे कोई मिलेगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो हमें हमारे वहाँ के एक बाबूजी मिले तो उन्होंने हमारा अंतिम डेट थी, रात को आठ बजे तक बैठकर उन्होंने फॉर्म भराया था।
उसके बाद एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ, उस एंट्रेंस एग्ज़ाम में मैंने अच्छे नंबर लाए तो मुझे वहाँ पर एडमिशन मिला। और फिर पढ़ते रहे, पढ़ाई की, फिर थोड़ा और मन लगने लगा। और दसवीं के बाद बारहवीं पास की तो उस समय जब सोचता था कि यार बहुत पाँच साल हो गए, क्योंकि एज भी हो गई थी, हमारे साथ वालों की शादी वादी भी हो गई थी, गाँव में जल्दी हो जाती है बीस इक्कीस साल में तो बहुत से लोगों की शादी में भी नहीं जा पाए फिर। तो अब ये मैंने फिर प्रयास किया, उनने मुझे समझाया और मैं आज भी प्रेरणा मानता हूँ उनकी पीएससी में, हालाँकि वो सिविल सर्विस नहीं निकाल पाए, उनने इंटरव्यू भी दिया था, मेंस भी दिए। तब मुझे लगा कि यार मैं पढ़ने में तो होशियार था, पढ़ने ही है, क्यों नहीं कर सकता। आज भी मुझे याद है तीन अगस्त 2015 को मैंने कसम खाई कि जब तक पीएससी नहीं निकलेगी मुझे लाल बत्ती वाली नौकरी नहीं मिलेगी, मैं दाढ़ी नहीं बनाऊंगा। रिजल्ट आया और जुलाई महीना बारिश का होता है, रिमझिम बारिश हो रही थी। मैं पौधे लगवा रहे गया था, वहाँ प्लांटेशन लग रही थी। पौधे लगवा कर जब शाम को लौटा, पीएससी की एक स्ट्रेटजी है, इंटरव्यू समाप्त होने के चार से छः या दस दिन के अंदर रिजल्ट घोषित कर देती है। तो ये संभावना तो रहती है कि आज भी रिजल्ट आ सकता है, कल भी आ सकता है और शाम को ही रिजल्ट आता है ज़्यादातर। तो डेली शाम को घर लौटते थे तो मोबाइल में छत पे खड़े होकर, वहाँ नेटवर्क भी नहीं मिलता था, तो छत में मोबाइल चलाना होता था, तो देखते थे कि आज रिजल्ट आएगा, आज आएगा। तो वो दिन 11 जुलाई का याद है कि शाम थी, मैं जब आया छत पे डेली की तरह गया, वहाँ पर खड़ा हुआ और थोड़ा रिमझिम थी, तो मोबाइल को छिपाते हुए कि कहीं पानी में ना वो हो जाए। और जब जैसे ही मोबाइल को खोला तो एक फ़ोन पर फ़ोन आने शुरू हुए, क्योंकि उस समय नेटवर्क थे नहीं जंगल में। तो मुझे लगा कुछ आज हुआ, कुछ तो हुआ है जब ये चहल पहल है इतनी ज़्यादा, वरना जंगल में हम डेली रहते हैं, कोई याद नहीं करता। तो ये मैं मैंने पीडीएफ तो डाउनलोड होने में टाइम लग रहा था, नेटवर्क नहीं था, लेकिन मेरा एक दोस्त का फ़ोन आया, वो बधाई बधाई बोला, तो इतने ही में मेरा मोबाइल छूट गया, नीचे गिर गया। मुझे याद है तीसरे दिन मैं घर पहुंचा जब शाम के टाइम, तो मेरे परिवार वालों ने आसपास में ढोलकी वगैरह, ढोलक होता है और तो वो लाकर उन लोगों ने मेरा स्वागत किया। बड़ा मुझे आज भी वो दिन याद है जब मेरी माँ के जो भावनाएं थी, उनके शब्द थे, मैंने सुनाया भी लोगों को कि उन्होंने, उनके विचार थे कि ऐ गरीबी, ऐ गरीबी देख तेरा गुरूर टूट गया, ऐ गरीबी देख तेरा गुरूर टूट गया, तेरा मुंह काला हो गया, तू मेरी दहलीज पर बैठी रही और मेरा बेटा पुलिस वाला हो गया, मेरा बेटा पुलिस वाला हो गया।